Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे A Closer Look Arikamedu. Finally आपका चैप्टर जो है वो क्लाइमेक्स पे पहुंच गया है। लास्ट टॉपिक है चैप्टर का। टॉपिक का नाम क्या है हमारा? Arikamedu. Arikamedu एक सिटी है, एक टाउन, एक थ्राइविंग टाउन जो उस टाइम पीरियड पे, पोस्ट मौर्यन पीरियड में अगर आप देखोगे जानोगे तो। अब इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं हम? तो हमारा जो चैप्टर था कौन सा, vital villages and thriving towns. तो इस चैप्टर में आपने क्या देखा? इस चैप्टर में आपने ये देखा कि कैसे गांव विकसित हुए, कैसे शहर विकसित हुए। अब आपने देखा कि शहर में क्राफ्ट वगैरह भी डेवलप हुआ। तो इस टॉपिक में आप जानोगे क्राफ्ट क्या डेवलप हुआ Arikamedu में। तो अब हम एक केस स्टडी लेके चल रहे हैं, मतलब जो आपने थ्योरी पढ़ी है उसको आप प्रैक्टिकली देखने वाले हो कि कौन सा टाउन जो ऐसा थ्राइव हुआ था, जहां पे क्या-क्या चीजें हुई थी, वो सारी चीजें आप इस वीडियो में जानने वाले हो, समझने वाले हो। फाइन, तो क्लोजर लुक ऑन Arikamedu. अब सवाल ये आता है what is Arikamedu, तो वही मैंने आपको बताया है कि बिटवीन 2200, अब चलो इसको टाइम स्केल पे जैसे अगर हम लिखें तो जीरो, ठीक है, जीरो से पीछे जीरो से आगे, तो जीरो से 2020 तक पहुंचे हो आप। अब ये क्या बोल रहे हैं, ये 2200 साल पुरानी बात कर रहे हैं, तो हम क्या लिख सकते हैं 200 BCE, ठीक है, या फिर बीसी लिख दो, तो बिफोर कॉमन एरा जो हो गया, तो ये दो सौ, 200 बिफोर कॉमन एरा से कॉमन एरा 100, ठीक है, 100 क्यों? क्योंकि 1900 ईयर अगो बोल रहे हैं, तो 2000 में से 100 माइनस कर दो 1900, ठीक है। तो ये, ये जो 300 साल का टाइम पीरियड रहा है, इस टाइम पीरियड में, इस टाइम फ्रेम में Arikamedu डेवलप होता है, ठीक है। Arikamedu, between this time period Arikamedu was a coastal settlement where ships unloaded goods from distant lands, ठीक है। तो ये कोस्टल टाउन डेवलप हुआ। कोस्टल टाउन यानी क्या है, एक समुद्री तट पे एक शहर विकसित होता है, ठीक है, एक शहर जो है डेवलप होता है, जहां पे क्या होता था कि बहुत सारी शिप्स आती थी दूसरी दूसरी जगह से, अलग-अलग वर्ल्ड के अलग-अलग पार्ट से, और अपने प्रोडक्ट्स को अनलोड करती थी यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से सामान ले जाती थी, यहाँ सामान छोड़ के जाती थी। तो इस सेंस में क्या Arikamedu एक इंपॉर्टेंट सिटी के रूप में डेवलप होता है। क्लियर हुआ ये? चलो अब आगे देखो और क्या चीज है और क्या सिग्निफिकेंट है इसमें। तो, uh, what was significance in, in it, Arikamedu को आप क्यों पढ़ रहे हैं? तो अब अगर आप जरा रिकॉल करोगे, आपने क्या देखा कि शहर जो होते हैं तो शहर में आपको इकोनॉमिक एक्टिविटीज देखने को मिलेगी, क्राफ्ट वर्क देखने को मिलेगा। अब यहां पे स्पेसिफिकली क्या बताया गया उसके लिए कि coastal settlement where ships unloaded goods from distant lands, ठीक है, तो वर्ल्ड के अलग-अलग पार्ट से यहां पे आता था सामान। क्या सच में वर्ल्ड के अलग-अलग पार्ट से आता था? अगर आता था तो आपको कैसे पता चला सर, बताओ, ठीक है। तो वो सारे एविडेंसेस के साथ हम आपको प्रूफ करके देने वाले हैं यहाँ पे। क्लियर? देखो, warehouse was found at the site. अब वेयर हाउस बनाया गया है तो दिखती बात है, वेयर हाउस बनाया गया, अंदर टेबल टेनिस या बैडमिंटन तो खेलेंगे नहीं उसमें। क्या करेंगे वेयर हाउस में? सामान स्टोर करेंगे ना। तो सामान स्टोर करेंगे मतलब सामान कहीं से आता होगा।
कोस्टल टाउन है, वेयर हाउस है, तो अब क्या करना पड़ेगा आपको, सीआईडी के दया, ठीक है, की तरह थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि हाँ सर यहाँ पे कोस्टल टाउन है, यहाँ पे वेयर हाउस मतलब सामान आता होगा, ट्रेड होता होगा, ठीक। Other finds include pottery from the Mediterranean region. अब मेडिटेरेनियन रीजन क्या है, चलो तो वर्ल्ड मैप जैसे बनाइए, इंडिया से दूर दूर चले गए, इधर सब कुछ आप हो गया, ठीक है, इधर यहाँ पे अफ्रीका आ गया, एक पूरा अफ्रीका के यहाँ पे एक समुद्र है, वर्ल्ड मैप अगर देखोगे तो ऐसे, ठीक है, एक यहाँ पे जो सी है इसे मेडिटेरेनियन सी बोलते हैं। मेडिटेरेनियन सी के आजू बाजू आपको इटली, रोमन एम्पायर, ये सब कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है, तो रोमन एम्पायर वगैरह सब यहाँ पे है। तो ये वाला जो एरिया है यहां से, ठीक है, अब क्या होता है, तो other finds include pottery from Mediterranean region. तो दूर दराज कहीं उतनी दूर से क्या होता है, मेडिटेरेनियन सी के एरिया से पॉटरी आती है यहाँ पे। अब क्या होगा, वो पॉटरी आई है तो पॉटरी के कोई पैर नहीं निकले थे जो दौड़ के आ जाएगी वो, ठीक है, वो पॉटरी अगर आई है तो वो कैसे आई होगी, कोई ना कोई लेके आया होगा, मतलब ट्रेड होता था, ट्रेड होता था, और क्या है, डिस्टेंट लैंड्स, तो बहुत दूर दराज के इलाकों में क्या होता था, ट्रेड होता था। क्लियर है? तो other finds include pottery from Mediterranean region such as amphora, amphorae, ठीक है, एम्फोरा एम्फोरे क्या है तो बताता हूं। यहां पे अगर आप देखोगे ना तो ये ग्रीक स्टाइल ऑफ पोट्री है, जिसमें क्या किया जाता था, ऐसे जार बनाए थे, डबल हैंडेड जार्स बनाए जाते थे, सुराई टाइप से रहता था। देखो दो हैंडेड है, डबल हैंडेड जार्स ऐसे बनाए जाते हैं कि दोनों तरफ से पकड़ के ऐसे उठा लो आप, इसमें वाइन, वाटर, जूस, ये सारी चीजें स्टोर की जाती थी। और ये कहां पे बनता था, तो वही मेडिटेरेनियन सी के आजू बाजू जो एम्पायर, रोमन एम्पायर जिस समय पे था, तब वहां पे इस तरह की पोट्री डेवलप हुई थी। अब इस तरह की पोट्री वहां डेवलप हुई, इंडिया में आ गई है, ठीक है, कुछ तो गड़बड़ है दया, यहाँ पे गड़बड़ क्या है, तो मतलब पोट्री खुद नहीं आई होगी ना चल के, किसी ने लाए होंगे। तो ये बताते हैं यहाँ की ट्रेड ऐसे होता था। क्लियर हुआ? और क्या देखने को मिला है, तो मेडिटेरेनियन रीजन में से जैसे एम्फोरे, ये वाली पोट्री देखने को मिली, and stamped red glazed pottery known as Arretine ware. Arretine ware क्या होता है वो भी समझाता हूं मैं आपको। एरेटाइन वेयर भी एक तरह की पोट्री है जिसमें आपको इस तरह से रेड गैजल्ड पोट्री देखने को मिलेगी, जिसमें आपको मतलब इंस्क्राइब ड्राइंग्स वगैरह मिल जाएगी। तो जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पे रो, रोमन ड्राइंग्स वगैरह कुछ है, रोमन ड्राइंग्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी। तो ऐसी पॉटरी जो इंडिया में नहीं बनाई जाती थी लेकिन इंडिया में मिली है, मतलब कहीं से तो लाए होंगे ना, तो ट्रेड होता था, ये दर्शाया जाता है। Arikamedu पे आपको ये सारे रिमेन्स मिले आर्कियोलॉजिस्ट को। क्लियर हुआ? तो Arretine ware which was named after the city in Italy, Italy में एक सिटी उसके ऊपर नाम रखा गया। आप जैसे देखोगे तो रोम, अब आप इंडिया में पढ़ रहे हो कि इंडिया में विलेजेस जो है वो ग्रो कर रहे थे, टाउन्स जो है वो थ्राइव कर रहे थे, तो वैसे ही उस समय पे रोमन एम्पायर जैसे अगर आप देखोगे तो वहां पे रोम जो सिटी है वो भी डेवलप हो रहा था, एम्पी थिएटर और ये वो सारी चीजें बन रही थी। क्लियर है? तो डेवलपमेंट हर जगह चल रहा था क्योंकि सोसाइटी जो धीरे धीरे सिविलाइज होते जा रही थी, ग्रो करते जा रही थी। अब आगे और देखते हैं अगर तो there there was yet another kind of pottery which was made locally Though Roman designs were used, Roman lamps, glassware and gems have also been found at the site. मतलब ये तो आपने देख लिया कि बाहर की पोट्री आ रही है, वहां पे लोकल डिजाइन वाली पोट्री भी आपको देखने को मिली है, साथ ही साथ में आपको रोमन लैम्प्स, ग्लासवेयर, जेम्स और ये सारी चीजें भी देखने को मिलेगी Arikamedu से। इसका मतलब क्या हुआ कि फॉर श्योर ट्रेड तो होता था, क्योंकि आपको पोट्री के साथ साथ दूसरे प्रोडक्ट भी मिले हैं। फिर आगे क्या है, small tanks have been found that were probably dyeing vats, ठीक है, यूज्ड टू डाई क्लोथ। अब क्लोथ की डाइंग हो रही है मतलब वीविंग भी होती होगी, कपड़ा भी बनता होगा, तो क्राफ्ट जो है यहाँ पे डेवलप था। अब सिटी की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, टाउन जो बन रहा है तो वहां पे एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के अलावा दूसरे क्राफ्ट पे भी ध्यान दिया जा रहा है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि पोर्ट, पोट्रीज वगैरह ये सब कुछ बन रहा है, क्लोथ्स भी मिल रहे हैं आपको, स्मॉल टैंक्स मिले हैं, मतलब डाइंग वैट्स की तरह मिले। डाइंग वैट्स क्या होता है बच्चों, जिसमें मतलब आप एक ऐसे चैम्बर बना दे तो उसके अंदर कपड़ों पे कलर किया जाता है, डुबो दिया जाता है उसमें, ठीक है। तो धोबी घाट वाला जो सीन रहता है ना, उस तरह से ये सारी चीजें। फिर उसी के साथ साथ क्या मिलता है, there is plenty of evidence for the making of beads from semi precious stones and glasses, ठीक है। तो अब क्या है, सेमी प्रीशियस जो मोती होते हैं, नग होते हैं, ठीक है, अलग अलग हीरा पन्ना ये वो सब होता है ना, तो उस तरह के क्या है मोती मिले हैं, सेमी प्रीशियस स्टोन्स मिले हैं, जिससे क्या बनाए जाते थे, बीड्स बनाए जाते थे, बीड्स गले की माला बना लेते थे वो लोग, ठीक है, मोती वोती कान में कुछ झुमके वुमके डाल लेते थे, ये सारी चीजें भी बनती थी। तो क्राफ्ट वेल डेवलप्ड था Arikamedu में, ये उसकी सिग्निफिकेंस हो गई है। और उससे ज्यादा सिग्निफिकेंस क्या हो गई कि रिलेशन विद फॉरेन कंट्रीज और फॉरेन ट्रेड्स भी हमें समझ में आई है। कोस्टल टाउन है, क्या करना है, समुद्र में बैठना है, पानी में बहते बहते आ जाओगे यहाँ पे, सामान खरीदो बेचो वापस चले जाओ अपने गांव, ठीक है। तो इस तरह का ट्रेड भी आपको देखने को मिलेगा, फॉरेन कंट्रीज के साथ में रिलेशन भी आपको देखने को मिलेंगे, ये Arikamedu में आपको देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ? तो ये आपको एम फोर एरेटाइन वेयर ये सारी चीजें मिली है। अब तीन इंपॉर्टेंट सिटीज हमने इस चैप्टर में पढ़ी है, चैप्टर खत्म हो रहा है हमारा, ठीक है। तो हमने Arikamedu के बारे में जाना, हमने भरूच के बारे में जाना, हमने मथुरा के बारे में जाना। तो ये तो Thriving Towns में आ गए, और इसी तरह से बहुत सारे विलेजेस जो हैं वो भी एक वाइटल रोल प्ले कर रहे थे, they they were also growing at that time period. तो पोस्ट मौर्यन पीरियड में क्या डेवलपमेंट हुआ ये देखा। ये आपने जितना देखा ना तो ये एक सेगमेंट है, अभी नेक्स्ट चैप्टर जो पढ़ोगे तो उसे भी इसी के साथ जोड़ के देखना, ठीक है। इंट्रोडक्टरी Video में मैं कनेक्ट करवाऊंगा कैसे करना है वो सारी चीजें। तो फाइनली थ्योरी पार्ट पर हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है, एंजॉय, ठीक है। तो थ्योरी पार्ट में हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया, आशा करता हूं आपको चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक सब कुछ सिस्टमैटिक वे में Video लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। देखो थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट हुआ है चैप्टर हमारा, अभी एनसीईआरटी सोल्यूशन बचे हैं, तो नेक्स्ट Video में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन कंप्लीट करेंगे। बाकी थ्योरी पार्ट पे चैप्टर कंप्लीट हो गया है। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.